नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर निखिल, आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे बहुत ही अजीब और बहुत ही गंभीर समस्या, जिसे हम मेडिकल टर्म भाषा में hyperhidrosis कहते हैं। इस कंडीशन में पेशेंट्स के हाथों में बहुत ज़्यादा पसीना आता है, माथे में बहुत ज़्यादा पसीना आता है, पैरों में बहुत ज़्यादा पसीना आता है, अंडर आर्म में बहुत ज़्यादा पसीना आता है और कुछ पेशेंटों में हमने देखा है पूरे शरीर में बहुत ज़्यादा पसीना आता है। जब हाथों में बहुत ज़्यादा पसीना आता है तो कुछ पेशेंट्स ऐसे ऐसे होते हैं जो बहुत ज़्यादा नर्वसनेस हो जाते हैं और जब भी वह पेपर में लिखते हैं तो पेपर उनका गीला हो जाता है। कुछ पेशेंटों में हमने देखा है पसीना इतना ज़्यादा आता है कि जब वह तबला बजा रहे हैं या हाथों में कुछ भी काम कर रहे हैं तो पेपर गीला हो जाता है या तबला गीला हो जाता है, जिनके कारण पेशेंट को बहुत ज़्यादा नर्वसनेस महसूस करते हैं और वह एंजाइटी के धीरे धीरे करके शिकार होने लगते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में जानकारी दूँगा जो बहुत ही इफेक्टिव है। यह hyperhidrosis के केस में बहुत ही अच्छा काम करती है। यदि इस मेडिसिन का यूज आप टाइम टू टाइम करते हैं, और मैं वीडियो के लास्ट में कुछ परहेज के बारे में बताऊँगा, यदि आप होम्योपैथिक मेडिसिन के साथ इस परहेज को करते हैं तो आपकी प्रॉब्लम धीरे-धीरे करके पूरी तरह से ठीक हो जाती है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम जानेंगे hyperhidrosis के बारे में। जैसे मैंने आपको शुरू में ही बताया है, hyperhidrosis में पेशेंट्स के हाथों में बहुत ज़्यादा पसीना आता है, पैरों में बहुत ज़्यादा पसीना आता है, अंडर आर्म में भी बहुत ज़्यादा पसीना आता है और कुछ केसेसों में हमने देखा है पेशेंट्स के शरीर में पसीने की बहुत ज़्यादा बदबू आती है। यह hyperhidrosis की कंडीशन होती है। तो चलिए जान लेते हैं इसके कॉज के बारे में कि इसके पीछे होने के क्या-क्या कारण होते हैं। मेडिकल टर्म में अभी तक यह ज्ञात नहीं हुआ कि यह किन कारण की वजह से होता है, पर कुछ प्रॉब्लम्स होती है जिनके कारण पेशेंट्स में यह कंडीशन हमें देखने को मिलती है। पहले नंबर पे आता है दोस्तों कैल्शियम की कमी। जिन पेशेंटों में कैल्शियम की कमी होती है जिसके कारण hyperhidrosis की कंडीशन पेशेंट्स में हमें देखने को मिलती है। हार्मोनल इनबैलेंस के कारण भी पेशेंट्स को यह प्रॉब्लम देखने को मिलती है। जिन पेशेंटों को डायबिटीज की प्रॉब्लम होती है, जो काफी लंबे समय से डायबिटीज की गोलियाँ चलती है, इनके कारण भी पेशेंटों में यह प्रॉब्लम्स हमें देखने को मिलती है। जब पेशेंट्स बहुत ज़्यादा नर्वसनेस हो जाते हैं या कुछ पेशेंटों में हमें देखना है एंजाइटी की प्रॉब्लम्स होने लगती है, तो यह कंडीशन hyperhidrosis की पेशेंट्स में हमें देखने को मिलती है। पर हमने यहाँ अभी तक यह पाया है कि ज़्यादातर कैल्शियम की कमी के कारण पेशेंटों में हमें यह प्रॉब्लम्स देखने को मिलती है। तो आइए जान लेते हैं होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में। दोस्तों, मैं आपको यहाँ टॉप फाइव ऐसी होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में जानकारी दे रहा हूँ जो क्लिनिकल प्रैक्टिस में मैंने काफी अच्छे रिजल्ट देखे हैं। यदि इस मेडिसिन का यूज टाइम टू टाइम करते हैं, रिपीटेशन आप टाइम टू टाइम करते हैं, तो आपकी यह प्रॉब्लम्स पूरी तरह से ठीक हो जाती है। और वीडियो के कुछ लास्ट में मैं आपको परहेज बता रहा हूं, यदि आप यहाँ मेडिसिन यूज करते हैं तो यह परहेज आपको अवश्य करने चाहिए ताकि आपकी प्रॉब्लम्स पूरी तरह से ठीक हो जाए। तो पहले नंबर पे बहुत ही अच्छी और बहुत ही इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन है जिसका नाम है दोस्तों साइलिशिया।
साइलिशिया केस में बहुत ही अच्छा काम करती है। उन केसेसों में यह बहुत ही अच्छा काम करती है जिन पेशेंटों को हाथों में बहुत ज़्यादा पसीना आता है। जब भी वह पेपर में कुछ भी लिखने जाते हैं तो पेपर उनका भीग जाता है, इतना ज़्यादा हाथों में पसीना आता है और पैरों में भी बहुत ज़्यादा पसीना आता है। साइलिशिया के केस में यहाँ हमें देखने को मिलता है। और साइलिशिया के केस में अब एक लक्षण और हमें देखने को मिलता है, पेशेंटों के पसीने से बहुत गंदी बू आती है, तो उसमें साइलिशिया बहुत ही अच्छा काम करती है। उस कंडीशन को ठीक करने के लिए साइलिशिया हम 200 पोटेंसी में यूज करेंगे वीकली, सप्ताह में एक ही बार इस मेडिसिन का यूज करना है। जैसे आज हमने लिया है साइलिशिया, उसके सात दिन बाद ही हम साइलिशिया 200 पोटेंसी में रिपीटेशन करेंगे। इस तरह से आपको दो महीने तक इस मेडिसिन का यूज करना है ताकि यह प्रॉब्लम्स आपकी पूरी तरह से ठीक हो जाए। सप्ताह में एक ही बार एक सिंगल डोज लेंगे। मॉर्निंग में आपको लेना है, सिंगल डोज लेना है। सुबह खाली पेट आपको इस मेडिसिन का यूज करना है। डायरेक्ट टंग में आपको इस तरह से इस मेडिसिन का यूज करना है। नेक्स्ट नंबर पे आती है कैलकेरिया कार्ब। कैलकेरिया कार्ब बहुत ही अच्छा काम करती है। कैलकेरिया कार्ब उन पेशेंटों में अच्छा काम करती है जिन पेशेंटों को शरीर में बहुत ज्यादा पसीना आता है, स्पेशली माथे में बहुत ज्यादा पसीना आता है, तो उस कंडीशन में कैलकेरिया कार्ब बहुत ही अच्छा काम करती है। कैलकेरिया कार्ब का जो पेशेंट्स होता है उनके शरीरों में बहुत ज्यादा पसीना आता है और पसीने से खट्टी बू आती है, तो उस कंडीशन में पेशेंट्स को कैलकेरिया कार्ब 200 200 पोटेंसी में दी जाती है। मॉर्निंग में खाली पेट चार बूंद सीधे डायरेक्ट जीभ में आपको लेना है। रेगुलर कम से कम 20 दिन तक इस मेडिसिन का यूज करना है। इसके बाद मेडिसिन यूज करने की आपको आवश्यकता नहीं होगी, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स आपको देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट मेडिसिन आती है दोस्तों सोराइनम। सोराइनम बहुत ही अच्छा काम करती है। यह एंटीसोरिक मेडिसिन है, यह हर पेशेंटों में यूज की जाती है। जिन पेशेंटों को भी hyperhidrosis की प्रॉब्लम होती है तो उन्हें सोराइनम वन एम पोटेंसी में सिंगल डोज लेना चाहिए। चार बूंद सीधे डायरेक्ट जीभ में लेना चाहिए। पंद्रह पंद्रह दिन के एक डोज लेना चाहिए। दो महीने में चार बार इस डोज का रिपीटेशन किया जाएगा। इस पेशेंटों में शरीर में बहुत ज्यादा पसीना आता है, स्पेशली हाथों और पैरों में बहुत ज्यादा पसीना आता है और पसीने से बहुत ज्यादा गंदी बदबू आती है, सड़े अंडे की गंदी जैसी बदबू आती है। इसका जो पेशेंट्स होता है यदि किसी कमरे में वहां बैठ जाए तो पूरा कमरा गंदा होने लगता है, जिसके कारण बहुत ज्यादा नर्वसनेस पेशेंट्स महसूस करता है और अपने शरीर में परफ्यूम लगा के घूमता है। यह इसका बेलमार्क यूनो सिम्टम है। तो इसे आप वन एम पोटेंसी में यूज करें। देखिए जैसे मैंने आपको वन एम पोटेंसी में बताया है, खाली पेट आपको यूज करना है। जैसे ही आप सो के उठेंगे कुल्ला कर लीजिएगा और चार बूंद सीधे डायरेक्ट जीभ में ले लीजिएगा और बीस बीस मिनट बाद आप चाय पानी वगैरह कर सकते हैं, नाश्ता करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। इस तरह से आप इस मेडिसिन का यूज करिएगा। वीडियो के लास्ट में जो मैं आपको परहेज बताऊंगा, परहेज आपको अवश्य करने चाहिए ताकि हमारी जो मेडिसिन हम ले रहे हैं अच्छी तरह से वर्क कर सके।
नेक्स्ट मेडिसिन आती है दोस्तों नाइट्रिक एसिड, जिसे हम एसिड नाइट्रिकम के भी नाम से जानते हैं। यह बहुत ही अच्छा काम करती है। यह उन केसों में बहुत ही अच्छा काम करती है जिन पेशेंटों को भी शरीर में बहुत ज्यादा पसीना आता है, माथे में बहुत ज्यादा पसीना आता है, हाथों में बहुत ज्यादा पसीना आता है। उस कंडीशन में एसिड नाइट्रिक, नाइट्रिक एसिड के आपको नाम से भी आती है, यूज करना है। 200 पोटेंसी में हम इस मेडिसिन का यूज करेंगे। रेगुलर कम से कम 20 दिन तक इस मेडिसिन का यूज करना है। काफी अच्छे और काफी इफेक्टिव इसके रिजल्ट्स आपको देखने को मिलेंगे। इस तरह से आप मेडिसिन का यूज करेंगे। नेक्स्ट मेडिसिन आई है दोस्तों जुवेरंडी। जुवेरंडी का मदर टिंचर फॉर्म में यूज किया जाता है। यह एक स्पेसिफिक मेडिसिन है। जब भी किसी को पेशेंट्स को भी हाइपर हाइड्रोसिस की प्रॉब्लम हो जाती है, पेशेंटों को हाथों में, पैरों में, शरीर में, माथे में बहुत ज्यादा पसीना आता है, तो उस कंडीशन को ठीक करने के लिए जुवेरंडी मदर टिंचर का यूज किया जाता है। यह एक स्पेसिफिक मेडिसिन है। जिन पेशेंटों को भी इस तरह की प्रॉब्लम्स है तो वह जुवेरंडी मदर टिंचर फॉर्म में यूज करेंगे। यह एक रिसर्च के मुताबिक पाया गया है कि यह बहुत ही अच्छा काम करती है। इसका यूज मदर टिंचर फॉर्म में करना है। एक कप पानी में 30 बूंद सुबह, 30 बूंद दोपहर में, 30 बूंद रात में, कंटिन्यू कम से कम 3 महीने तक इस मेडिसिन का आपको यूज करना है, ताकि आपकी यह जो प्रॉब्लम है पूरी तरह से ठीक हो सके। रेगुलर यूज करेंगे, लॉन्ग टाइम यूज करेंगे, ताकि आपकी प्रॉब्लम्स पूरी तरह से ठीक हो सके। नेक्स्ट और लास्ट मेडिसिन है दोस्तों सल्फर। सल्फर बहुत ही अच्छा काम करती है। इस मेडिसिन का यूज 30 पोटेंसी में किया जाता है। सल्फर के पेशेंट को जब भी वह खाना खाता है तो चेहरे में और माथे में बहुत ज्यादा पसीना आता है। पसीने से हल्की सी खट्टी बू आती है, हल्की सी गंदी सी बू आती है। बाकी इसमें उतनी ज्यादा गंदी बू नहीं आती जितनी साइलिशिया में और सोराइनम में हमें पेशेंटों में देखने को मिलती है। इसका जो पेशेंट्स होता है गर्म खाना बहुत ही ज्यादा पसंद करता है और जब भी वह गर्म खाना पसंद करता है तो माथे में और चेहरे में बहुत ज्यादा पसीना आता है। और जब भी वह किसी भी चीज को पेपर में लिखता है तो हाथों में बहुत ज्यादा पसीना आता है। तो उस कंडीशन को ठीक करने के लिए सल्फर 30 पोटेंसी में 4 बूंद सुबह और 4 बूंद शाम को एक महीने तक इस मेडिसिन का यदि यूज किया जाता है, साथ ही साथ जोवेरेंडी मदर टिंचर यदि यूज करते हैं तो पेशेंट की जो प्रॉब्लम है पूरी तरह से ठीक हो जाती है। बहुत ही अच्छे और बहुत ही इफेक्टिव रिजल्ट देखने को मिलते हैं। इस तरह से आपको मेडिसिन का यूज करना है। चलिए अब जान लेते हैं परहेज के बारे में कि हमें क्या-क्या परहेज करने चाहिए। पहले नंबर पे आता है दोस्तों खटाई। खटाई आपको बिल्कुल भी यूज नहीं करनी है। जब भी आप होम्योपैथिक मेडिसिन यूज करते हैं तो खटाई का सेवन आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। कच्चा प्याज और कच्चा लहसुन का सेवन आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। जब भी आप होम्योपैथिक मेडिसिन यूज करते हैं तो कच्चा प्याज और कच्चा लहसुन आपको बिल्कुल भी यूज नहीं करना है। इस बात का विशेष ध्यान रखना है। जब भी हम होम्योपैथिक मेडिसिन यूज करते हैं तो खाना खाने के आधा घंटे पहले या खाना खाने के आधा घंटे बाद आपको होम्योपैथिक मेडिसिन यूज करनी चाहिए। इस बात का हमें विशेष ध्यान रखना चाहिए। जब भी हम होम्योपैथिक मेडिसिन डाइल्यूशन में यूज करते हैं तो हमारी जो टंग होती है वह पूरी तरह से साफ होनी चाहिए। इस तरह से हमें परहेज करने चाहिए और इन बातों का हमें ध्यान रखना चाहिए। तो आशा करता हूं दोस्तों यह वीडियो आपको अच्छा लगा। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक करें, रेड कलर की बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन की घंटी को प्रेस करें ताकि सभी लेटेस्ट मेडिसिन की अपडेट सबसे पहले आपको मिल सके। दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।